Hello friends, welcome to my channel trick mechanical exam. दोस्तों आज आप लोगों के लिए एक नया वैकेंसी है। दोस्तों अगर आप दसवीं पास हो तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दसवीं पास के लिए ज़बरदस्त वैकेंसी निकाले गया है। ग्यारह सौ आपका अठारह पोस्ट निकाले गया है। दोस्तों ये जो पोस्ट आई हुई है यहाँ पर आप देख सकते हैं, Jharkhand ग्रामीण डाक सेवा भर्ती 2020। हाँ दोस्तों, Jharkhand ग्रामीण डाक सेवा 2020 के तहत ये फॉर्म आया हुआ है। कुल पद रखा गया एक सौ एक हज़ार एक सौ अठारह पद है और दसवीं पास केवल अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, डायरेक्ट भर्ती होगा। ऑल स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म को। एलिजिबिलिटी क्या है, सैलरी क्या है, लास्ट डेट क्या है, वही सारे आज डिस्कस करने वाले थे। दोस्तों चलिए ऑफिशियल अपडेट की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये जो ऑफिशियल नोटिस है जो कि डाउनलोड किया गया है अपना Jharkhand पोस्टल जीडीएस के वेबसाइट से, और जीडीएस का वेबसाइट लिंक में आप अपना दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो जाके आप डायरेक्ट वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं और फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है। फॉर्म भी आप डायरेक्टली भर सकते हो, ठीक है। तो इजीली आप जाके वहाँ से भर लो। बेसिकली आप आई सेक्शन में ऊपर देख सकते हो मैंने जीडीएस का फॉर्म कैसे भरना है, how to apply GDS form, उसका भी वीडियो डाल के रखा है, या फिर डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो मिल जाएगा, आप उसे देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में पूरा एनालिसिस कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं notification for the post of Gramin Dak Sevak circle phase three दो हज़ार बीस इक्कीस का ये निकला है, Jharkhand सर्कल में ये निकला है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जॉब प्रोफाइल बहुत ही अच्छा खासा होने वाला है। यहाँ पे एक पोस्ट निकला है ब्रांच पोस्ट मास्टर यानी बीपीएम, दूसरी पोस्ट है आपका असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर यानी कि ए बीपीएम, और तीन नंबर है डाक सेवक। ये तीन पोस्ट निकला है। चलिए तीनों पोस्ट का सैलरी क्या क्या है देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए कैटेगरी वाइज, ठीक है, बीपीएम और एक ए बीपीएम या फिर डाक सेवक का जो सैलरी है दोस्तों अभी आपको बारह हज़ार लगभग दिया जाएगा, ठीक है, आपका minimum T R C A for four hours के लिए, और अगर फाइव आवर्स के लिए बोला जाए तो आपका चौदह हज़ार पाँच सौ रहेगा, ठीक है, और ए बी पी एम के लिए बारह हज़ार रहेगा। तो आप सैलरी इजीली देख सकते हो यहाँ पे। अभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है उसी की बात करते हैं। देखिए यहाँ पे एज लिमिट जो है, अगर आप अठारह साल से चालीस साल के उम्मीदवार हैं तो फॉर्म भर सकते हो। यहाँ पे देखिए एज रिलैक्सेशन रखा गया है एससी या एसटी के लिए पाँच साल, ओबीसी के लिए रखा गया तीन साल, और ईडब्ल्यूएस के लिए रखा गया कोई भी रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा उनको, और पीडब्ल्यू के लिए दस साल, और पीडब्ल्यूडी प्लस ओबीसी के लिए आपको तेरह साल, और पीडब्ल्यूडी प्लस एससी या एसटी कैंडिडेट है तो पंद्रह साल के लिए उसको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। अभी एजुकेशन क्वालिफिकेशन का बात करें तो सेकेंडरी एजुकेशन Examination pass certificate of tenth standard with passing mark in mathematics, local language and English. यानी कि अगर आप टेंथ पास हुए हो तो एक आपको लोकल लैंग्वेज मस्ट है, और अगर आप Jharkhand के कैंडिडेट तो आपके लिए कौन सा लैंग्वेज इंपॉर्टेंट है, चलिए वो आगे मैं बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे आप देख लीजिए, अगर आप लोकल लैंग्वेज की नॉलेज रखते हो तो ही इस फॉर्म को भर सकते हो। यहाँ पे देखिए क्या लिखा गया है, compulsory knowledge of local language. देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी देखिए लिस्ट दिया है, तो फिलहाल अभी जैसे कि मैंने बोला पूरा कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं, तो अपना अपना रीजन के, अपने अपने स्टेट के कैंडिडेट्स अपना जो अपना जो लोकल लैंग्वेज है उसको आप चूज़ कर सकते हैं। लेकिन बात हो रही है यहाँ पे Jharkhand की, ठीक है। तो Jharkhand के लिए यहाँ पे देखिए, Jharkhand के लिए हिंदी मस्ट है, तो ऑब्वियसली सभी को पता है हिंदी। अगर टेंथ में वो बंदा हिंदी लेकर रखा है एक सब्जेक्ट, तो वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। नेक्स्ट चले चलते हैं, क्या है देखते हैं। थोड़ा बहुत बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग आपको दिया जाएगा, दो महीने लेना पड़ेगा और उसे आपको सबमिट करना पड़ेगा। रेसिडेंस क्या होना चाहिए ये सब डिस्कस नहीं करना, ये सब उतना काम का नहीं है। चलिए और देखते हैं क्या क्या काम का है अपना। फुलफिल और टर्म एंड कंडीशन दिया हुआ है, इधर नहीं कुछ काम है, इधर भी नहीं। यहाँ सिलेक्शन क्राइटेरिया दिया है दोस्तों, देखिए selection criteria, selection will be made as per automatic generated merit list as per the rule based on the candidates online submit application, ठीक है। इसमें कोई एग्जाम नहीं होने वाला, टेंथ का मार्कशीट अपलोड करना है, यहाँ पर लिखा गया है number will be given for higher educational qualification, only marks obtained in tenth standard of approved board aggregate to percentage to the accuracy of four decimal will be criteria for the finalization the selection. The passing of all the subjects as per the respective approved board norms is mandatory subject to the condition referred in clause B of notification pertaining to the requirement educational qualification to. दोस्तों जो है वो टेंथ के बेसिस में ही लेंगे, जितना हायर एजुकेशन होगा उसको ही मेरिट लिस्ट जल्दी मिलेगा। यहाँ पे देखिए candidate having marks and grades in the list, जो भी एजुकेशन में अगर मार्क्स ग्रेड है तो उसको आपको आपको सी जी में तो सी जी में भरना है, या फिर ग्रेड में है तो ग्रेड में भरना है, कोई इशू नहीं उसके लिए। अगर आप ओबीसी का सर्टिफिकेट सेंट्रल बना तो सेंट्रल ओबीसी चाहिए आपको फॉर्म भरने के लिए। मैं यहाँ पे और कुछ मैं बता दूँ, HOW TO APPLY यहाँ पे पूरा दिया हुआ है, तो नोटिस को आप डाउनलोड कीजिए जल्दी, और कैसे अप्लाई करना उसको पढ़ लीजिए, नहीं तो अप्लाई का वीडियो तो मैंने ऑलरेडी बना के रखा है, आई सेक्शन में जाके आप देख सकते हो। एप्लीकेशन सबमिशन जो है यही इंपॉर्टेंट है, लास्ट डेट और फर्स्ट डेट यहाँ देख सकते हैं आप। लास्ट जो है ऑनलाइन सबमिशन कर सकते हैं ग्यारह बारह दो हज़ार बीस, यानी ग्यारह दिसंबर को लास्ट फॉर्म भरने का स्टार्टिंग क्या है बारह नवंबर से, यानी कि फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया दोस्तों, आप जाके फॉर्म भर सकते हो। अभी फ़ी की बात करें तो दोस्तों कोई एक सौ रुपया फ़ी है O C O B C E W S में के लिए, लेकिन बाकी कैंडिडेट्स के लिए कोई भी फ़ी नहीं लगेगा, ठीक है, ये आप नोट कर लो।
यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए यहाँ पे देख लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट है। टेंथ का मार्कशीट चाहिए, ओके, या फिर आप सर्टिफिकेट भी डाल सकते हो। यहाँ पे जेपीजी फॉर्मेट में डाला है, 200 के बी होना चाहिए लगभग, और मैंडेटरी फॉर ऑल कैंडिडेट। यहाँ पे देखिए क्लास टेंथ का एसएससी मार्कशीट भी आप डाल सकते हो, या फिर कुछ भी हो, ठीक है, उसका आप डाल सकते हो। विदाउट इसका कोई उसका वैल्यू नहीं रहेगा आपको, मतलब ये वहाँ पे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ आपको दिया जाएगा। यहाँ पे टेंथ का डेट ऑफ बर्थ नहीं लिया जाएगा, आधार कार्ड, पैन कार्ड, इस प्रकार का आपको भरना पड़ेगा वहाँ पे, ठीक है, ये भी ज़रूरी है। नेक्स्ट है कंप्यूटर सर्टिफिकेट, अगर आप कंप्यूटर का कोर्स करके रखे हो तो उसका भी यहाँ पे डाल सकते हो, नहीं तो दो महीने का कोर्स आपको लेना पड़ेगा। नेक्स्ट है कम्युनिटी सर्टिफिकेट, ओबीसी, ठीक है, वही community certificate OBC, SC, ST अगर आप हो तो उसका ये जो होने वाला है वो सेंट्रल लेवल का होने वाला है। यहाँ लिखा हुआ साफ साफ सीजी अप्रूव्ड क्रीमी लेयर, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूव्ड होना चाहिए आपका। फोटो 50 से 200 के बी तक होना चाहिए, सिग्नेचर होना चाहिए 20 के बी तक, ठीक है, मैंडेटरी है। सर्टिफिकेट ऑफ डिसेबिलिटी, अगर आप डिसेबिलिटी हो तो ही आप भर सकते हो, नहीं तो नहीं। यहाँ पे सर्टिफिकेट ऑफ जेंडर, कोई इशू नहीं है मेल फीमेल का, यहाँ बोला गया है, तो ज़्यादा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है वो। <clears throat> अभी यहाँ पे देखिए जो है यहाँ पे दिया हुआ यही इंपॉर्टेंट है, last date registration and fee submission start date बारह नवंबर, बारह नवंबर को स्टार्ट है और लास्ट डेट है सबमिशन का ग्यारह दिसंबर को। ये आप दिमाग में सेट कर लो। और एप्लीकेशन ऑनलाइन सबमिशन स्टार्ट है आपका बारह ग्यारह को, और online application submission end day है ग्यारह, वही है जो था। और यहाँ पे पोस्ट कहाँ कहाँ निकला है ये बहुत बड़ा लिस्ट है दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं। पेज कम से कम पचास पेज का है, तो उतना पढ़ना इम्पॉसिबल है। यहाँ पे धनबाद, धनबाद, धनबाद एक पोस्ट निकला है, ठीक है। यहाँ आप देखा दिखा देता हूँ मैं, यहाँ पे जो हेड क्वार्टर नेम है, यहाँ पे SO name, PO name, post name जो है, यहाँ पे कैटेगरी देख सकते हैं, एससी के लिए है पोस्ट। नंबर ऑफ पोस्ट कितना है, पे स्केल कितना रखा गया, दस हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे दिया है, जो भी आप इच्छा है, जो भी आपका पोस्ट भरना हो आप भर सकते हैं, कोई इशू नहीं है इसमें। यहाँ पे देखिए बहुत बड़ा लंबा लिस्ट है, आप देख सकते हैं गुमला, और दिखाता मैं हजारीबाग, ये आहिरा, चलिए इसको मैं नेक्स्ट करके दिखा दूँ, और कोई इंपॉर्टेंट है दोस्तों। तो लास्ट डेट दोस्तों हो गया, और कुछ चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है यहाँ पे आप देख सकते हो, और कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। आप जाके फॉर्म अप्लाई करो, ठीक है। आ, और हमारे चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल, बेल के आइकन को दबा दे, ताकि हमारे जितने भी लेटेस्ट वीडियो उनका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो दोस्तों हमारे वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक सब्सक्राइब कर दे। Thank you very.